हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Learn Urdu Zaban में इस्तकबाल है। आज मैं अपने चैनल पर एक नई सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ। ये सीरीज़ उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए है जो इस साल Urdu Net Jrf की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसकी प्रिपरेशन के लिए बहुत ही सीरियस हैं, यानी दिलो जान से उसकी प्रिपरेशन, प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। तो डेफिनेटली ये वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। इस सीरीज़ में हम आपको Urdu Net Jrf के previous year paper discuss करेंगे। अब तक जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं उन सभी को कंप्लीट कवर करने की कोशिश करेंगे, इसलिए ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाली है। तो एग्ज़ाम में जाने से पहले आप इन वीडियोस को कंप्लीट वॉच कीजिए, क्योंकि यहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस एग्ज़ाम में यानी रियल एग्ज़ाम में आपको हूबहू मिलने वाले हैं। और ये हर पेपर का रोल होता है, लगभग हर एग्ज़ाम में आपको Urdu Net Jrf के ख़ास तौर से 10 से 15 क्वेश्चन हर बार रिपीट होते हैं। तो इस लिहाज से ये वीडियोस आप सभी के लिए बहुत ही अहमियत के हामिल साबित होने वाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो क्लास। आज की वीडियो क्लास में हम आपको कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उनके आंसर्स बताएंगे और जहां हमको ज़रूरी महसूस होगा और भी अदर इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करेंगे। तो आज की वीडियो क्लास में हमारा पहला क्वेश्चन है, मसनवी Qadam rao padam rao में जोगी ने राजा कदम राव को किस रूप में ढाला था? ऑप्शन आपके पास है नाग, तोता, बंदर, हिरनी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी तोता। हम बात करते हैं कि मसनवी Qadam rao padam rao किसकी तसनीफ है, तो आपका आंसर हो जाएगा फ़खरुद्दीन निज़ामी। आपका आंसर हो जाएगा फ़खरुद्दीन निज़ामी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2, अली आदिल शाह सानी शाही के दादा जगत गुरु कहलाए और वो खुद क्या कहलाया? Option A Aftab Alam, option B Ustad Alam, option C Sartaj Alam, option D Jan Alam. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी उस्ताद आलम। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 3। Question number 3 है, अली आदिल शाह सानी ने कसीदा चार दर चार किसकी तारीफ में लिखा था? ऑप्शन आपके पास हैं अली दाद महल, जगत गुरु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ऑप्शन डी दिलरुबा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी दिलरुबा। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 4। Question number 4 है, गालिब की तरह किस दकनी शायर का ख़ानदानी पेशा सिपहगिरी था? ऑप्शन आपके पास है निज़ामी बेदरी, वली दकनी, नुसरती, गवासी।
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नुसरती। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number five. Question number five है, ज़ैल के शेर में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? गदा समझ की वो चुप था मेरी जो शामत आई, उठा और उठ के कदम मैंने पासबां के लिए। ऑप्शन ए सनात तज़ाद, ऑप्शन बी Sanate iham, ऑप्शन सी सनात तौशीह, ऑप्शन डी सनात मिरातुन नज़ीर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी सनात ईहाम। Sanate iham किसे कहते हैं? ईहाम के लुग़वी माना होता है वहम में डालना। सनत ईहाम वो सनात कलाम में किसी ऐसे अल्फाज के लफ्ज़ का इस्तेमाल करना जिसके दो माना निकलते हों, एक माना करीब का दूसरा माना बईद का, और उस शेर में शायर की मुराद बईद के माना की हो तो उसे हम कहते हैं Sanate iham. हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ज़िंदगानी बेनज़ीर का मुसन्निफ़ कौन है? मीर कुतुबुद्दीन बातिन, सलीम जाफ़र, सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर शहबाज, मसीहुज़्ज़मा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर शहबाज। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। इनमें से किस शायर ने किसी के मदह में ना कोई कसीदा लिखा और ना कि किस ना किसी की हिज्व कही? Option A Ghalib, option B Dard, option C Zauq, option D Sauda. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी दर्द। क्वेश्चन नंबर एट है, तसद्दुक हुसैन खां किस शायर का असली नाम है? जोश, आतिश, फ़ानी, शौक लखनवी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी शौक लखनवी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Question number nine है, ज़ैल के किस तारीख़ी मिसरा से नुसरती का साल वफ़ात बरामद होता है? ऑप्शन ए नुसरती शहीद हुए, ऑप्शन बी नुसरती शहीद शहादत बुअत, नुसरती ने शहादत पाई, ऑप्शन डी नुसरती शहीद रहे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी नुसरती शहीद रहे। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। अली आदिल शाह सानी शाही के कसीदों में किस शायर का असर वाज़ेह तौर पर झलकता है? Option A Ibn Nashati, option B Mulla Wajhi, option C Nusrati, option D Hashmi. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नुसरती। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किस मसनवी में ये ज़ैली उन्वान कायम किया गया है? दुर्वेश और मकान दुर्वेश, ऑप्शन ए फूलबन, ऑप्शन बी अली नामा, ऑप्शन सी सैफुल मुलूक व बदीउल जमाल, ऑप्शन डी गुलशन इश्क।
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी गुलशन इश्क। अब हम बात करते हैं कि फूल बन मसनवी किसकी है, तो आपका आंसर हो जाएगा इब्ने निशाती। अली नामा और गुलशन इश्क ये किसकी मसनवियाँ हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा नुसरती। सैफुल मुलूक बदीउल जमाल किसकी मसनवी है? तो आपका आंसर हो जाएगा गवासी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, मसनवी गुलशन इश्क में राजा विक्रम किसकी विसातत से फ़कीर तक रसाई हासिल करता है? ऑप्शन ए जिन्नों, ऑप्शन बी परियों, ऑप्शन सी शहजादों, ऑप्शन डी जोगियों। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी परियों। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number thirteen. Question number thirteen है, उर्दू अदब के किस मुअर्रिख ने मसनवी अलीनामा को दकनी अदब का शाहनामा करार दिया है? Option A Ram Babu Saxena, option B Anwar Sadid, option C Jamil Jalibi, option D Syeda Jafar. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी जमील जालबी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इनमें बहरे मुतक़ारिब मुसम्मन मखसूर का वज़न कौन सा है? ऑप्शन ए फ़ऊलन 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 फ़ऊलन, ऑप्शन बी फ़ऊलन फ़अलन फ़ऊल फ़अलन, ऑप्शन सी फ़ऊलन फ़ऊलन फ़अल, ऑप्शन डी फ़ऊलन फ़ऊलन फ़ऊल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी फ़ऊलन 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 फ़ऊल। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हुरूफ़ काफ़िया की कुल तादाद कितनी है? सात, नौ, ग्यारह, तेरह। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी नौ। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस अंग्रेज अहले कलम ने नज़ीर अकबर आबादी को जीनियस शायर कहा था? Option A Bernard Shaw, option B Phelan, option C professor Arnold, option D John Gilchrist. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी फेलिन। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वो कौन सा शायर था जिसे दिल लगी के बगैर खाना हजम नहीं होता था? Option A Wajid Ali Shah Akhtar, option B Nasikh, option C Mirza Shauq Lucknowi, option D Jurat. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी मिर्ज़ा शौक लखनवी। क्वेश्चन नंबर एटीन है, दयाशंकर नसीम शागिर्द तो आतिश के हैं लेकिन उनका रंग सुखन किस शायर से मिलता है? Option A Abroo, option B Hatim, option C Nasikh, option D Wali. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नासिख। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कि दयाशंकर नसीम किसके शागिर्द हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा आतिश। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, Fasanae ajaeb का सबसे नहायत ज़हीन और बाअमल किरदार कौन सा है? ऑप्शन ए सौदागर, ऑप्शन बी मलका मेहरनिगार, ऑप्शन सी जान आलम, ऑप्शन डी अंजुमन आरा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी मलका मेहरनिगार। Fasanae ajaeb किसकी तसनीफ़ है? रजब अली बेग सुरूर की।
हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इंशा ने दरियाए लताफ़त किसकी फरमाइश पर लिखी थी? Option A Nawab Sirajuddaula, option B Nawab Shujauddaula, option C Nawab Saadat Ali Khan, option D Nawab Wala Jah. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नवाब सआदत अली खान। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पूरन Asmat chughtai के किस नॉवेल का किरदार है? ऑप्शन ए टेढ़ी लकीर, ऑप्शन बी ज़िद्दी, ऑप्शन सी मासूमा, ऑप्शन डी एक कतरे खून। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी ज़िद्दी। ज़िद्दी किसका नॉवेल है? ये Asmat chughtai का नॉवेल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू यानी बाईस, ये शेर किस शायर का है? ज़र्रा ज़र्रा है मेरे कश्मीर का मेहमान नवाज, राह में पत्थर के टुकड़ों ने दिया पानी मुझे। Option A Brij Narayan Chakbast, option B Sarwar Jahan Abadi, option C Saghir Bilgrami, option D Shahzor Kashmiri. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए यानी Brij Narayan Chakbas. Question number twenty three, आप लोग क्या इतने बेरहम हैं कि आप लोगों को यतीम बच्चों पर भी रहम नहीं आता? क्या उन्हें भिखारी बनाकर छोड़ोगे? ये इक़्तिबास प्रेमचंद के किस अफसाने से माखूज़ है? ज़ादे राह, कफन, नमक का दारोगा, शतरंज की बाजी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ज़ादे राह यानी option A. Question number twenty four है, Fasanae ajaeb में वज़ीर ज़ादे को तब्दीली रूह का अमल कौन सिखाता है? Option A Anjuman Ara, option B Chidimar, option C जादूगर, ऑप्शन डी जाने आलम। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी जाने आलम। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, मथुरा और सिलिया किस नॉवेल के किरदार हैं? ऑप्शन ए एक चादर मैली सी, ऑप्शन बी लंदन की एक रात, ऑप्शन सी आग का दरिया, ऑप्शन डी Gaudan. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी Gaudan. अब हम बात करते हैं कि ये नॉवेल किनके द्वारा लिखे गए हैं यानी इनके नॉवेल निगार कौन हैं। जैसे एक चादर मैली सी किसके द्वारा लिखी गई है? तो आपका आंसर हो जाएगा राजेंद्र सिंह बेदी। लंदन की एक रात किसकी नॉवेल है? तो आपका आंसर है सज्जाद ज़हीर। आग का दरिया किसका नॉवेल है? कुर्रतुलैन हैदर। Gaudan किसका नॉवेल है? मुंशी प्रेमचंद। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, टेढ़ी लकीर में शुमन किससे शादी करती है? Thomson, James James Dude, Robert, option D Taylor. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी टेलर। टेढ़ी लकीर किसका नॉवेल है? तो आपका आंसर हो जाएगा Asmat chughtai.
क्वेश्चन नंबर 27 है, अरस्तु ने अपनी किताब बौतिका के किस बाब में रिज़मिया शायरी पर बहस की है? ऑप्शन ए इक्कीसवें, ऑप्शन बी बाईसवें, ऑप्शन सी तेईसवें, ऑप्शन डी चौबीसवें। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी तेईसवें। क्वेश्चन नंबर 28, हिंद आर्याई ज़ुबान के अहद कदीम की मियाद क्या थी? 1500 कबल मसीह ता 700 कबल मसीह, 1500 कबल मसीह ता 600 कबल मसीह, 1500 कबल मसीह ता 500 कबल मसीह। सॉरी ऑप्शन सी है 1000 कबल मसीह ता 500 कबल मसीह, ऑप्शन डी है 1500 कबल मसीह ता 500 कबल मसीह। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी 1500 कबल मसीह ता 500 कबल मसीह। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 29, इनमें से कौन सी बोली मगरबी हिंदी की बोलियों में शामिल नहीं है? ऑप्शन ए खड़ी बोली, ऑप्शन बी ब्रिज भाषा, ऑप्शन सी बांगड़ू, ऑप्शन डी सिंधी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सिंधी। सिंधी जो है मगरबी हिंदी की बोलियों में शामिल नहीं है। मगरबी हिंदी में कुल कितनी बोलियां शामिल हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा 5। हरियाणवी का दूसरा नाम क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा बांगड़ू, यानी हरियाणी बोली का ही दूसरा नाम है बांगड़ू या फिर जाटू। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number thirty. Question number thirty है, किसने उर्दू ज़ुबान को पहली बार ज़ुबान देहलवी के नाम से याद किया? अमीर खुसरू, ख्वाजा बंदा नवाज गैसुदराज, निज़ामी बेदरी, शेख बाजिन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए यानी अमीर खुसरू। क्वेश्चन नंबर 31, एहयाए जदीद गज़ल के अनासिर अरबा के सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। ऑप्शन ए फ़ानी, हसरत, असगर, जिगर। ऑप्शन बी फ़ानी, फैज़, शाद, फ़ानी। ऑप्शन सी असगर, शाद, हसरत, जिगर। ऑप्शन डी असगर, हसरत, शाद, जिगर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए यानी फ़ानी, हसरत, असगर, जिगर। ये एहयाए जदीद गज़ल के अनासिर अरबा में शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर 32, यगाना चंगेज़ी का असली नाम क्या है? मिर्ज़ा जावेद हुसैन, मिर्ज़ा वाजिद हुसैन, मिर्ज़ा अकबर हुसैन, मिर्ज़ा सलामत हुसैन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी मिर्ज़ा वाजिद हुसैन। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 33, जोश को किस शायर से शर्फ तलम्मुज़ हासिल हुआ? Option A Abdul Halim Sharar, option B Mirza Shauq Lucknowi, option C Aziz Lucknowi, option D Mohsin Kakori. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी अजीज़ लखनवी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 34, किस शायर के कलाम में ज़िम्मियाती तलाज़ुमों और देवमालाई अफकार की अक्कासी मिलती है? Option A Meera ji, option B Makhdoom Mohiuddin, option C Chakbast, option D Firaq. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी फिराक।
हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 35। इसमें लुत्फ़ ज़ुबा कहाँ एक तुकबंदी और भटियार खाना जमा है, ये जुमला Fasanae ajaeb से मुताल्लिक किसने कहा था? Option A Sauda, option B Ghalib, option C Atish, option D Nasikh. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी गालिब। क्वेश्चन नंबर 36, गैर मनकूता नस्र में कौन सा किस्सा लिखा गया? Option A Alif Laila, option B Rani Ketaki की कहानी, ऑप्शन सी दास्तान अमीर हमज़ा, ऑप्शन डी सिल्क गौहर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सिल्क गौहर। सिल्क गौहर और रानी केतकी की कहानी ये दोनों किसकी तसनीफ़ है? तो आपका आंसर हो जाएगा इंशाअल्लाह खां इंशा। दास्तान अमीर हमज़ा किसकी तसनीफ़ है? तो आपका आंसर हो जाएगा मिर्ज़ा खलील खां अश्क। क्वेश्चन नंबर 37 है, कौन सा मजमूई कलाम जोश का नहीं है? इल्हाम अफकार, गुले नगमा, अर्श फर्श, रामिशो रंग। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी गुले नगमा। तो गुले नगमा किसका मजमूई कलाम है? तो आपका आंसर हो जाएगा फिराक गोरखपुरी। हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 है, किसने अफसाना आखिरी कोशिश को प्रेमचंद के अफसाना कफन की तरक्की याफ्ता शक्ल से ताबीर किया है? Option A Khalil Rahman Azmi, option B professor Atiqullah, option C Saliha Abid Hussain, option D Aal Ahmad Surur. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी खलीलुर रहमान आज़मी। अफसाना आखिरी कोश किसका है? तो आपका आंसर हो जाएगा Hayatullah Ansari. Question number 39, Hayatullah Ansari के अफसानों के पहले मजमुए का नाम क्या है? शुक्रगुजार आंखें, अनोखी मुसीबत, भरे बाजार में, शिकस्ता घंघोरे। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी भरे बाजार में। क्वेश्चन नंबर 40, किस शायर ने बाज़ाब्ता वकालत भी की थी? एहसान दानिश, फ़ानी बदायूनी, यगाना चंगेज़ी, मखदूम मोहिउद्दीन। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी फ़ानी बदायूनी। क्वेश्चन नंबर 41, इनमें मीर के लहजे की बाज़याफ्त किसकी शायरी में मिलती है? सीमाब अकबर आबादी, सागर निज़ामी, खलीलुर रहमान आज़मी, सरदार जाफरी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी खलीलुर रहमान आज़मी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 42, फैज़ अहमद फैज़ के सफ़रनामे का नाम क्या है? ऑप्शन ए सफ़रनामे यूरोप, ऑप्शन बी जापान चलो जापान चलो, सफ़रनामे सआदत, सफ़रनामे क्यूबा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सफ़रनामे क्यूबा। क्वेश्चन नंबर 43, फ़िक्र इंसान पे तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ है परे मर्ग तख़य्युल के रसाई तकुजा। गालिब की मदह में ये शेर की शायर ने कहा नासिख, इकबाल, दाग, फैज़। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी अल्लामा इकबाल। क्वेश्चन नंबर 44, बेतरतीबी नस्र की किस सिन्फ की खसूसियत है? ऑप्शन ए अफसाना, option B drama, option C इंशाइया, ऑप्शन डी मकाला। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी इंशाइया।
क्वेश्चन नंबर 45 है कि शायर का शेरी सफ़र कुए यार से शुरू होकर सुए दार तक जारी रहा। Option A Asghar, option B Faiz, option C Yegana Changezi, option D Khalilur Rahman Azmi. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी फैज़। क्वेश्चन नंबर 46, फ़लसफ़े कलाम गालिब के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? अल्ताफ़ हुसैन हाली, डॉक्टर मोहम्मद हुसैन, शौकत सब्ज़वारी, अब्दुलरहमान बिजनौरी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी शौकत सब्ज़वारी। क्वेश्चन नंबर 47, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर कहाँ पैदा हुए? फैज़ाबाद, दिल्ली, लखनऊ, अकबराबाद। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 48, कहे जाते वो सुनते या ना सुनते, ज़ुबां तक हाल दिल आया तो होता, कि शायर का शेर है ज़ौक़, दर्द, नासिख, आतिश। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी आतिश। क्वेश्चन नंबर 49, कफस, जंजीर, परिंदा, बाग और जिंदा वगैरह किसके कलाम की कलीदी अलामतें हैं? सौदा, मीर, आतिश, ज़फ़र। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी ज़फ़र। क्वेश्चन नंबर 50, हकीकत अपने अहद के फ़लसफ़े और अमल में नुमाया होती है और उसका इजहार अदीब और अफसाना निगार की ख्वाहिश के मुताबिक होता है। ये बयान किस तनकीद निगार का है? आला अहमद सुरूर, एहतशाम हुसैन, मजनू गोरखपुरी, मोहम्मद हसन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी एहतशाम हुसैन। इस तरह से आज की video class में 50 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनके आंसर डिस्कस किए हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। Thank you so much for watching this video.